हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक और न्यू वीडियो में। आज के इस वीडियो में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा उसके बारे में हम बात करेंगे कि कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है एंड कौन से प्लेयर को आपको जीएल में ट्राई करके चलना है। सब कुछ इस वीडियो में प्रॉपर डिस्कस करेंगे ताकि जब आप स्मॉल लीग में टीम क्रिएट करोगे आपको कुछ भी कंफ्यूजन नहीं होगा और इस मैच में एक बेटर टीम क्रिएट करके जा सकते हो, जिससे आपके विनिंग के चांसेस काफी ज्यादा हाई रहेंगे। देखो इस वीडियो में हम क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आपको Pitch Report बताएंगे कि पर्थ स्टेडियम की पिच कैसी बिहेव करती है, पहली इनिंग में मतलब बैटिंग करने वाली टीम ने कितने मुकाबले जीते और सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने कितने मुकाबले जीते हैं। बाकी यहाँ का एवरेज स्कोर कैसा है, हाईएस्ट स्कोर कैसा है एंड लोएस्ट स्कोर कैसा है। बाकी लास्ट के दो मैच में कैसा क्या प्रदर्शन रहा है टीम का वो आपको बताऊंगा। उसके बाद प्लेयर्स का रिसेंट परफॉर्मेंस कैसा है उसके बेस पे हम उसको स्मॉल लीग में या फिर जीएल में प्रेफर करके जा सकते हैं। उसके बाद हेड टू हेड में कैसा प्रदर्शन है, वेन्यू पर कैसा प्रदर्शन है और ओवरऑल करियर में कैसा क्या प्रदर्शन कर रखा है प्लेयर्स ने, सब कुछ डिटेल वाइज जानेंगे। बस अब वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहना। चलो इस मैच के बारे में बात करा जाए तो ये मैच आपको 22 नवंबर को सुबह साढ़े सात बज के पचास मिनट पे पर्थ स्टेडियम के ग्राउंड पर खेला जाएगा। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन कर रखा है तो ज्वाइन कर लेना। देखो लास्ट मिनट के जो सारे चेंजेस रहते हैं मैं आपको यहीं पर अपडेट करता हूं, चाहे प्लेइंग इलेवन में चेंजेस हो, चाहे बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस हो, चाहे Pitch Report में चेंजेस हो, ये सारे चेंजेस मैं आपको डिटेल वाइज यहाँ पर अपडेट कर देता हूं। और आफ्टर टॉस Pitch Report सबसे इंपॉर्टेंट होता है, खासकर टेस्ट मैचेस के लिए। बहुत कम लोग आपको टेस्ट, अ, Pitch Report बताते हैं और पिच की फोटो शेयर करते हैं, बट मैं आपको प्रॉपर सब कुछ शेयर करता हूं ताकि सब कुछ क्लियर समझ आ जाए आपको। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का, जाकर एक बार आप चेकआउट कर लेना। बात करते हैं अब यहाँ से Pitch Report का। तो देखो इस वेन्यू पर 9 मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 8 मुकाबले और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम का अभी तक खाता नहीं खुला और एक मुकाबला ड्रॉ रहा था। अगर एवरेज स्कोर का बात किया जाए तो पहली इनिंग में 450, फिर दो सौ इक्यावन, दो सौ तेईस और फिर एक सौ सत्तावन है। बाकी हाईएस्ट स्कोर पांच सौ अंठानवे और लोएस्ट स्कोर नवासी रन 10 विकेट को कर। और एक बैलेंस विकेट है जहां पर बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों ही आपको अच्छे करते दिखेंगे इस ग्राउंड पर। हम कह सकते हैं कि पहले इनिंग में बैटिंग करने वाले टीम का यहाँ पर डोमिनेंस है और सेकंड इनिंग में ये जो पिच है वो पूरी तरह से फट जाती है, जिसकी वजह से बल्लेबाजों को बहुत ज्यादा मुश्किल होता है रन स्कोर करने में। तो जो टीम पहले इनिंग में बैटिंग करे उसके बैटर थोड़ा सा ज्यादा प्रेफरेंस करके आप जा सकते हो और उनके बॉलर भी खासकर। बात करते हैं अब लास्ट के दो मैचेस का, तो देखो ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान का लास्ट मुकाबला यहाँ पर खेला गया था, जिसमें ऑस्ट्रेलिया की टीम ने चार सौ सतासी रन 10 विकेट खोकर बनाए थे और पाकिस्तान की टीम दो सौ इकहत्तर रन 10 विकेट खोकर इस टारगेट को चेस नहीं कर पाई थी, जिसमें पेसर्स ने आप, आपको पहले चारों इनिंग का बता देते तो उसके बाद पेसर और स्पिनर बताऊंगा।
तीसरे इनिंग में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बैटिंग किया था और 233 रन स्कोर किए थे, पाँच विकेट खोकर और डिक्लेयर कर दिया था अपना पारी। वहीं पर पाकिस्तान की टीम इसके जवाब में नवासी रन पे ऑल आउट हो गई थी और ऑस्ट्रेलिया की टीम इस मैच को काफ़ी आराम से जीत लिया था, जिसमें पेसर्स ने 28 और स्पिनर्स ने छह विकेट पिक किए थे। वहीं से पिछला मुकाबला का बात करें तो ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज के बीच में खेला गया था, जिसमें ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पाँच रन, चार विकेट खोकर बनाई थी और वेस्ट इंडीज की टीम इसके जवाब में आपको दो सौ तिरासी रन, दस विकेट खोकर बना पाई और इसके जवाब में फिर से तीसरी इनिंग में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बैटिंग किया था और एक रन, दो विकेट खोकर बनाए थे और वेस्ट इंडीज की टीम इसके जवाब में 333 रन पे ऑल आउट हो गई थी और ये मैच हार गई थी, जिसमें पेसर्स ने तेरह और स्पिनर्स ने भी तेरह विकेट पिक किए थे। अगर आपको ओवरऑल मैं बताऊँ तो यहाँ पर पेसर्स का डोमिनेंस है। थर्ड एंड फोर्थ इनिंग में आपको स्पिनर्स थोड़ा बहुत डोमिनेट करते दिखेंगे, but first and second inning में प्रॉपर पेसर्स को ही मान के जा सकते हो। बात कर लेते हैं अब यहाँ से हेड टू हेड का, तो देखो लास्ट के 10 में से 6 मुकाबले आपको इंडिया की टीम ने जीता और चार मुकाबले आपको ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जीता है। रिसेंट में थोड़ा सा न्यूजीलैंड से हार कर आ गए इंडिया की टीम, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा इनके टीम में स्ट्रगलिंग अब दिख रहे हैं। इनके मेन मेन प्लेयर इंजर्ड हो गए। तो इस मैच में मेरे हिसाब से ऑस्ट्रेलिया के जीतने के चांसेस काफी ज्यादा हाई है। अगर बात किया जाए यहाँ से रिसेंट में तो पांच में से चार मुकाबले ऑस्ट्रेलिया की टीम जीत कर आ रही है और पांच में से दो मुकाबले आपको सिर्फ इंडिया की टीम जीत कर आ रही है। बात करते हैं अब इंडिया के प्लेइंग इलेवन की, तो यशस्वी जायसवाल, अभिमन्यु ईश्वरन और के एल राहुल, विराट कोहली, ऋषभ पंत, ध्रुव जुरेल, रविंद्र जडेजा, नीतीश कुमार रेड्डी, जसप्रीत बुमराह, आकाशदीप और यहाँ से आपको मोहम्मद सिराज दिखेंगे। यहाँ जसप्रीत बुमराह दो दो बार लिखा है, मोहम्मद सिराज आपको इंडिया के प्लेइंग इलेवन में दिखेंगे। बात करते हैं अब इनके जो प्लेयर्स है उनके रिसेंट परफॉर्मेंस की और किसको हमें स्मॉल लीग में ट्राई करके चलना है। बात करते हैं यहाँ से अभिमन्यु ईश्वरन की, तो जीरो सत्रह, फिर सात बारह, फिर संतावन और एक सौ सत्ताईस, फिर इक्यानवे। ये है ईश्वरन का रिसेंट परफॉर्मेंस और ये डोमेस्टिक के मैचेस का परफॉर्मेंस है। अभी तक टेस्ट में इन्होंने एक भी एक भी मैच नहीं खेला है, तो हम इनको जीएल में प्रेफर करके चलेंगे। एक तो इनको इतना एक्सपीरियंस नहीं है टेस्ट मैच का, ऊपर से ऑस्ट्रेलियन ग्राउंड पर मैचेस है, तो बहुत ज्यादा दिक्कत होने वाला है इनको रन स्कोर करने में। जायसवाल का बात किया जाए तो तीस एंड पांच, तीस एंड सतहत्तर, तेरह एंड तैतीस, पैंतीस और बहत्तर एंड इक्यावन। हेड टू हेड और वेन्यू पर कोई मैच नहीं खेला है। हाँ, टेस्ट में इन्होंने चौदह मैच में चार सौ सात, चौदह सौ सात रन छप्पन के एवरेज से स्कोर कर रखा है। रिसेंट में अगर न्यूजीलैंड की सीरीज को छोड़ दिया जाए तो उससे पहले बहुत ही तगड़े फॉर्म में थे, तो जायसवाल को as a trump player definitely आप बैक करके जा सकते हो। बाकी के एल राहुल चार एंड दस, जीरो एंड बारह, अड़सठ एंड सोलह एंड बाईस। हेड टू हेड में ग्यारह मैच में छह सौ अट्ठारह रन चौंतीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है। तो केएल राहुल देखो रिसेंट में एक दो मैचेस में बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया, उससे पहले ठीक ठाक रन स्कोर कर रहे थे। तो राहुल नंबर तीन पर अगर खेलते हैं तो, तो मेरे हिसाब से स्ट्रगल कर सकते हो, क्योंकि इनका आइडियल बैटिंग पोजीशन या तो ओपनिंग है या तो नंबर छह पे बढ़िया खेलते हैं। बट देखते कैसे का प्रदर्शन रहता है, जीएल में बिल्कुल ट्राई करके इनको चलना। बाकी विराट कोहली का बात किया जाए तो चार एन एक एन एक एन सत्रह, फिर ज़ीरो एन सत्तर, एन सैंतालीस, एन उनतीस। हेड टू हेड में पच्चीस इनिंग की बात करो, मैचेस की नहीं, पच्चीस मैचेस की सॉरी होगा, दो हज़ार बयालीस रन सैंतालीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है। वेन्यू पर चार मैच में दो सौ उनसठ रन चौसठ के एवरेज से स्कोर कर रखा है। तो विराट कोहली इस ग्राउंड पर भी खेलने का एक्सपीरियंस है कि कैसे खेलते हैं और वेन्यू पर भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, तो इनको विराट कोहली को आप चाहो तो स्मॉल लीग में बाय डिफॉल्ट ट्राई करके चलना और कैप्टन से वाइस कैप्टनसी के भी एक बेहतरीन ऑप्शन आपके पास ये होंगे। बाकी ऋषभ पंत का बात करें तो साठ एंड चौसठ, अठारह एंड ज़ीरो, बीस एंड निन्यानवे एंड नौ एंड चार। हेड टू हेड में सात मैचेस में छह सौ चौबीस रन बासठ के एवरेज से स्कोर कर रखा है। देखो ऋषभ पंत का इनके पास एक एक्सपीरियंस है यहाँ पर खेलने का कि इन्होंने गाबा में एक बढ़िया पारी खेली थी, उससे पहले भी ऑस्ट्रेलियन ग्राउंडेड पे इनका बहुत तगड़े तगड़े प्रदर्शन है, तो ऋषभ पंत को मिस मत करना और इनका ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रिकॉर्ड भी काफी बढ़िया रहता है। ध्रुव जुरेल का अस्सी एंड अड़सठ, तिरानवे, फिर दो एंड जीरो, फिर पंद्रह, फिर नब्बे एंड उनचालीस। Head to head and venue पर कोई भी मैच नहीं खेला। जुरेल का अगर बात किया जाए तो देखो ध्रुव जुरेल को उतना एक्सपीरियंस नहीं है टेस्ट मैचेस का एंड जो ऑस्ट्रेलियन ग्राउंड है वो बहुत ज्यादा हाई पेस वाली पिच है, तो मेरे हिसाब से ये स्ट्रगल कर सकते हैं यहाँ पर, तो इनको मिस करके चलना। रविंद्र जडेजा लास्ट के मैच में इन्होंने 10 विकेट, उससे पहले जीरो, फिर तीन विकेट पिक करके आ रहे लास्ट वाले सेकंड मैच में, रन भी स्कोर कर रहे और जो लास्ट बार यहाँ पर मैच हुआ तो वहां पर इन्होंने बहुत तगड़े प्रदर्शन भी किए थे, तो रविंद्र जडेजा को हम मिस नहीं करने वाले हैं। नीतीश कुमार रेड्डी का बात किया जाए तो इनका डेब्यू हो सकता है इस मैच में। इन्होंने डोमेस्टिक में सोलह एंड जीरो, अड़तीस एंड जीरो, एक विकेट फिर या जीरो। बॉलिंग से कुछ खास करे नहीं है लास्ट के दो मैच में, डोमेस्टिक की बात करा जाए तो, बट हाँ यहाँ पर इनके लिए सुटेबल पिच रहेगा बैटिंग के लिए भी और बॉलिंग के लिए भी, तो मेरे हिसाब से इनका प्रदर्शन इस मैच में दिख सकता है मेरे को, तो आप जीएल में प्रेफर करके जा सकते हो। बाकी आकाशदीप तो स्ट्रगल कर रहे हैं, इनको तो आप जीएल में प्रेफर करना। जसप्रीत बुमराह इनको मिस मत करना, जो लास्ट सीरीज यहां पर 2018 और 2022 में हुआ था इन्होंने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया था। बुमराह मेरे इस मैच के वाइस कैप्टन से भी रह सकते हैं क्योंकि सपोर्ट करेगा पेसर्स को और ये बहुत अच्छा स्विंग करा लेते हैं दोनों तरफ और यॉर्कर का भी बाउंसर अच्छा प्रयोग करते हैं, तो बाय डिफॉल्ट इनको ट्राई करना और वाइस कैप्टन से भी करके जा सकते हो। बाकी सिराज का बात किया जाए तो जीरो, दो एन जीरो, एन दो एन जीरो, फिर दो एन जीरो, सात मैच में उन्नीस विकेट पिक कर रखा है और ये भी बहुत ही अच्छे, देखो जो पेसर्स है यहाँ के लिए उनके सुटेबल पिच है, तो मेरे हिसाब से पेसर्स को आप अपनी टीम में ट्राई करना और डोमिनेट ट्राई करके चलना, ऐसा मैं कह रहा हूं मैं आपको। बाकी बेंच पे प्रसिद्ध कृष्णा और हर्षित राणा रहेंगे, अगर कोई खेलता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बात करते हैं अब किसको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, तो ईश्वरन को हम नहीं ट्राई करेंगे, जायसवाल को अभी के लिए तो मिस करके चलेंगे क्योंकि उतना अच्छा स्टार्ट्स भी नहीं है और ऑस्ट्रेलियन ग्राउंड पर स्ट्रगल कर सकते हैं, तो केएल राहुल को भी नहीं ट्राई करेंगे, विराट कोहली को ओनली ट्राई करेंगे, ऋषभ पंत दो, जुरेल को जीएल में, रविंद्र जडेजा तीन, नीतीश कुमार रेड्डी जीएल में और यहाँ से जसप्रीत बुमराह चार, आकाशदीप आप जीएल में प्रेफर करके चलना और सिराज को भी जीएल में ट्राई कर लेना। बाकी दोस्तों अभी तक आपने Boom 11 ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि देखो यहाँ पर आपको दो मिनट का एक्स्ट्रा डेडलाइन मिलता है जिसका आप फायदा उठा सकते हो। जीएसटी भी नहीं लगता, टीडीएस भी नहीं लगता और एंट्री फीस भी दूसरे ऐप के मुकाबले काफी कम पे करना पड़ता है और बीस हजार का फ्री गिव मिलता है जो कि सबसे बड़ा चीज है यहाँ पर खेलने के लिए। तो एक चीज का फायदा आप ये भी उठा सकते हो और भी फायदे जाकर लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर लेना आप। बाकी ऑस्ट्रेलिया के प्लेइंग इलेवन की बात किया जाए तो उस्मान ख्वाजा, नाथन मैक्सवीनी और Marnus Labuschagne, Steve Smith, Travis Head, Mitchell Marsh, Alex Carey, Pat Cummins, Mitchell Starc, Nathan Lyon और जॉश हेजलवुड। अगर इनके प्लेयर्स के रिसेंट फॉर्म की बात किया जाए तो उस्मान ख्वाजा अंठावन, जीरो एन उनचालीस, इकतीस एन चौसठ एन सोलह एन ग्यारह। है देखो हेड टू हेड में इन्होंने नौ मैच में पांच सौ चौवालीस रन, चौंतीस के एवरेज से और वेन्यू पर पचपन का एवरेज होल्ड करते हैं। तो देखो स्मॉल लीग में तो इनको एडजस्ट नहीं कर पा रहे, बट हाँ जीएल में डेफिनेटली इनको तो मिस मत करना और हो सके तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी भी देखे चलना, बहुत ही अच्छे चॉइस रहेंगे इसके लिए से। मैक्सवीनी का बात किया जाए तो कुछ खास फॉर्म है नहीं रिसेंट में और डोमेस्टिक के मैचेस का ही प्रदर्शन है तो ज्यादा हम जज कर नहीं सकते उसके बेस पे, तो मैक्सवीनी को आप जीएल में ट्राई करना। बाकी मार्नस लाबुसेन इन्होंने बढ़िया प्रदर्शन किया रखा है, यहाँ पर 103 का एवरेज है वेन्यू पर और हेड टू हेड में 45 का एवरेज है। तो मार्नस लाबुसेन को एज अ प्लेयर तो बाय डिफॉल्ट ट्राई करके हम जाएंगे। बाकी स्टीव स्मिथ जब से ओपनिंग में प्रमोट किए थे अपने आप को, ये बहुत ज्यादा इनका परफॉर्मेंस में डाउन आया था, बट अब ये नंबर चार पर खेलेंगे तो मेरे हिसाब से इनका परफॉर्मेंस फिर से बढ़िया हो सकता है। और इन्होंने हेड टू हेड में 19 मैच में पैंसठ का एवरेज है और वेन्यू पर चौहत्तर का एवरेज है। तो आप चाहो तो इनको सी एन वी सी भी इस मैच में करके जा सकते हो, आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन ये रहेंगे। बाकी ट्रेविस हेड का बात किया जाए तो तीस एंड दस, इक्कीस एंड अठारह एंड एक उनतीस, कुछ खास प्रदर्शन है नहीं रिसेंट में। हेड टू हेड में बयालीस का एवरेज है और वेन्यू पर इकतालीस का है। तो ट्रेविस हेड को आप चाहो तो जीएल में ट्राई करके चलना, स्मॉल लीग के लिए रिस्की रहेंगे क्योंकि देखो आ, टेस्ट में उतना बढ़िया निकलते जितना ओडीआई और टी ट्वेंटी खेलते, इसके लिए मैं कह रहा हूँ। बाकी मिचेल मार्श की बात किया जाए तो इन्होंने आ, नौ एन छह, तिरानवे एन चौरानवे, उस तेरह सॉरी चौरानवे और जीरो एन जीरो और अस्सी एन जीरो, मतलब इन्होंने हेड टू हेड में अट्ठारह का एवरेज और वेन्यू पर पैंसठ का एवरेज और चार विकेट है। तो मिचेल मार्श को हम ट्राई करके चलेंगे एज अ ऑलराउंडर की बैटिंग से भी और बॉलिंग से दोनों से कंट्रीब्यूट करके चलेंगी। बाकी एलेक्स कैरी, इनका रिकॉर्ड अगर आप देखोगे रिसेंट में बहुत ही शानदार है, चौवालीस एन बयालीस, बयालीस एन एक सौ तेईस, नब्बे एन एक सौ ग्यारह। हेड टू हेड में पांच मैच में एक सौ सत्तर रन, चौबीस के एवरेज है और वेन्यू पर भी चौंतीस का एवरेज है। तो कैरी को मैं अपने टीम में ट्राई करूंगा क्योंकि देखो अगर इनको मैं मिस करूंगा तो मैं एक बॉलर एक एक्स्ट्रा ट्राई कर सकता हूं, बट जैसा इनका रिसेंट फॉर्म में इनको आप कैसे भी मिस नहीं कर सकते, बट मेरे को मिस करना पड़ेगा। अभी के लिए मैंने ट्राई कर रखा है, आफ्टर टॉस मैं बता दूंगा किसको किनके जगह पर इनको ट्राई करना है।
बाकी अगर पैट कमिंस का बात करें तो एक विकेट एंड चार विकेट, एक wicket and zero wicket, एक wicket and zero wicket. Head to head में तेरह मैच में पचास और वेन्यू पर नौ मैच में सोलह विकेट पिक कर रखा है। तो कमिंस को आप स्मॉल लीग में बाय डिफ़ॉल्ट ट्राई करना और हो सके तो जीएल में सीएनवीसी भी देकर जा सकते हो। बाकी मिचेल स्टार्क एक एंड छह, फिर तीन एन एक, फिर एक and zero. Head to head में इन्होंने अट्ठारह मैच में अड़तालीस विकेट और वेन्यू पर अट्ठारह मैच में उनचास विकेट पिक कर रखा। तो एज अ बॉलर तो डेफिनेटली हम इनको मिस नहीं करने वाले, काफी अच्छा इनका पिच यहाँ पर रिकॉर्ड है और अच्छे प्रदर्शन भी करते हैं ऑस्ट्रेलियन ग्राउंड पर। नाथन लियोन का बात किया जाए तो हेड टू हेड में 121 विकेट पिक कर चुके हैं और वेन्यू पर 18 मैच में 48 विकेट है, तो इनको तो मिस मत करना। इन्होंने एक सौ उनतीस मैच में 530 विकेट है, तो बाय डिफॉल्ट इनको आप ट्राई करके चलना। बाकी जॉश हेजलवुड जीरो विकेट, पांच एन एक, दो एन दो, दो एन तीन। हेड टू हेड में पंद्रह मैच में इक्यावन विकेट और वेन्यू पर तेरह मैच में पच्चीस विकेट है, तो हेजलवुड भी आपके लिए एक अच्छे चॉइस रह सकते हैं। बाकी बेंच पर जॉश इंग्लिस और स्कॉट बोलैंड रहेंगे। बात करते हैं स्मॉल लीग में किनको ट्राई करना, तो उस्मान ख्वाजा को आप ट्राई कर सकते हो एज अ ट्रम्प प्लेयर। बाकी नाथन मैक्सवीनी और मार्नस लाबुसेन, स्टीव स्मिथ को बाय डिफॉल्ट, ट्रेविस हेड को जीएल में ट्राई करके चलना। बाकी Mitchell Marsh by default, Alex Carey को अभी के लिए ट्राई कर रखा है, आफ्टर टॉस देखते हैं इनको ट्राई करना है कि नहीं करना है। बाकी पैट कमिंस आप बाय डिफॉल्ट ट्राई करना, Mitchell Starc by default, Nathan Lyon by default और जॉश हेजलवुड को देखते हैं, बाकी आफ्टर टॉस इनको पिक करना है कि नहीं करना मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी बात करते हैं कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए, तो स्टीव स्मिथ, पैट कमिंस और विराट कोहली बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन आएंगे स्मॉल लीग में। और जीएल में बुमराह, लाबुसेन और रचिन रविंद्रा को करके आप जा रविंद्र जडेजा कह रहा हूं मैं, रचिन रविंद्रा कह रहा हूं, रविंद्र जडेजा को आप जीएल में सीएनवीसी देकर जा सकते हो। बाकी दोस्तों अभी तक आपने हमारे Nd Channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो कर लेना। देखो वहां पर आने वाले टाइम में डोमेस्टिक के मैचेस कवर करने वाले हैं, वहां पर और भी बहुत से मैचेस कवर करने वाले हो, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाकर एक बार आप चेकआउट कर लेना। चलो अब टीम की बात करते हैं, तो यहाँ से मैंने ऋषभ पंत को ट्राई कर रखा है, एलेक्स कैरी को ट्राई कर रखा है, बैटिंग सेक्शन से स्टीव स्मिथ, विराट कोहली और मार्नस लाबुसेन, और ऑलराउंडर सेक्शन से Ravindra Jadeja, Mitchell Marsh, bowling section से Pat Cummins, Jasprit Bumrah, Mitchell Starc और जॉश हेजलवुड। मैं एक प्लेयर को मिस कर रहा हूं, नाथन लियोन। मैं एलेक्स कैरी के प्लेस पे उनको ट्राई कर लूंगा, क्योंकि देखो एलेक्स कैरी से ज्यादा बेटर ऑप्शन आपके पास नाथन लियोन होंगे, तो इनके प्लेस पे आप नाथन लियोन को ट्राई कर सकते हो। कैप्टनसी मैंने Pat Cummins, vice captaincy Bumrah को दे रखा है, आप चाहो तो किसी और को भी सीएनवीसी देकर जा सकते हो। तो अभी के लिए टीम में फाइनल टीम के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। बाकी वीडियो को यहां तक देखने के लिए धन्यवाद।